कोरोना काल में पिछले दो वर्षों से स्कूलें बंद पड़ी थी। हालांकि अभी सरकार ने स्कूलें शुरू करने का आदेश देने से जिले की सरकारी, अनुदानित, बिना अनुदानित ऐसी कई स्कूलें शुरू हो गई है, लेकिन कई निजी स्कूल प्रबंधनों ने स्कूल शुरू करने के बारे में अभी भी फैसला नहीं लिया है। विद्यार्थियों को ऑनलाइन ही पढ़ाया जा रहा है। ऐसे में वर्ष 2021-22 की संपूर्ण फीस भरने के लिए स्कूलें सख्त रवैया अपना रही है। स्कूल ऑनलाइन रहने से आधी फीस ही लेने की मांग पालकों ने स्कूल प्रबंधन से की है।
शैक्षणिक सत्र 2020-21 व नवंबर 2021 के अंत तक सभी स्कूलें बंद थी। सरकार ने 1 दिसंबर से स्कूल शुरू करने के बारे में निर्णय लिया, फिर भी स्कूल अनेक निजी स्कूलें बंद है। पिछले पौने दो वर्षों में स्कूल कोरोना के कारण बंद थी। विद्यार्थियों का नुकसान न हो इसके लिए ऑनलाइन पढ़ाई जारी रखी गई। कोरोना संकट काल में अनेक पालकों को अपनी नौकरी भी गंवानी पड़ी है। कुछ के व्यवसाय बंद पड़ गए। इस कठिन समय में भी स्कूल प्रशासन कोई बात सुनने को तैयार नहीं है। पालकों को शैक्षणिक सत्र की संपूर्ण फीस देने उनके साथ सख्त रवैया अपनाया जा रहा है। पालकों ने इस वर्ष में विद्यार्थियों के प्रवेश शुल्क के बारे में स्कूल से समय समय पर पत्र व्यवहार किए, प्राचार्यों से भेंट लेकर तथा प्रशासन को भी विनती आवेदन किए। वहीं अभी भी पालकों की बात स्कूल प्रशासन नहीं सुन रहा है। इसका पालक वर्ग में निराशा का माहौल बना हुआ है। कुछ स्कूल व्यवस्थापन पालकों के मोबाइल व व्हाट्सएप पर मैसेज तथा फोन करके प्रवेश शुल्क भरने की मांग कर रहे हैं। अनेक स्कूलों ने पालकों को प्रत्यक्ष सत्र होने के पूर्व स्कूल की संपूर्ण फीस भरने को कहा, अन्यथा छात्र को परीक्षा में नहीं बैठने को लेकर धमकाया जा रहा है। इस वर्ष स्कूल शुरुआत से बंद होने के कारण विद्यार्थी स्कूल में नहीं गए हैं। ऑनलाइन पढ़ाई के चलते पालक 50% शुल्क भरने के लिए तैयार हैं। वहीं स्कूल की फीस भरने के लिए दबाव डाला जाने से पालकों की दिक्कतों में वृद्धि हुई है।